नमस्कार दोस्तों, India Strikes चैनल पर आपका स्वागत है। तो एक पर्टिकुलर interview arab 12 news पर एक यूएस के ex marine corps intelligence officer का लिया गया। उसका नाम है scott ritter और उसमें उससे ये पूछा गया कि क्या आप hamas को कंडेम करते हैं। इसके प्रत्युत्तर में उसने जो कहा वो काफी ही शॉकिंग था, काफी ही चौंकाने वाला था, क्योंकि यूजुअली जो यूएस का स्टैंड रहा है Israel Hamas war के शुरू होने से अब तक, वो काफी ही क्लियर है कि वो israel के साथ हैं और israel बेसिकली hamas को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करना चाहता है और गाजा को पूरी तरह से साफ करना चाहता है इन आतंकवादियों से, ताकि गाजा के आम जो नागरिक हैं वो शांति से अपना जीवन व्यतीत कर सकें और वहां से कोई भी ऐसा हमला israel के ऊपर ना हो। इसके ऊपर शुरुआत में जो बाइडेन, फिर एंटनी ब्लिंकन, फिर लॉयड ऑस्टिन जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं यूएस के, उन सभी ने समय दर समय बयान दिए हैं, वहां पर विजिट की है और israel के साथ जो अपना सपोर्ट है उसको क्लियर किया है। तो इसके पश्चात यूएस एक्स मरीन कॉर्प्स के पास से ये बयान आना कि वो hamas को सपोर्ट करता है और वो चाहता है कि israel का समय आ गया है और वो दुनिया के नक्शे से साफ हो जाए, इरेज हो जाए, ये काफी ही शॉकिंग और आई ओपनिंग है। लेकिन जब हम इसकी तह में जाते हैं, जब थोड़ा डीप में जाके यूएस पॉलिटिक्स को और यूएस की जो जियोपॉलिटिकल पॉलिसीज हैं, जो ग्लोबल पॉलिसीज हैं वर्ल्ड वर्ल्ड पॉलिटिक्स के संदर्भ में, उसको जब देखते हैं तब ये जो स्टेटमेंट दिया गया है वो काफी सामान्य लगता है कि ये चीज आना एक्सपेक्टेड होना चाहिए। अब ये क्यों होना चाहिए ये हम आपके साथ साझा करेंगे और ऐसे सभी वीडियोस की एक सीरीज बना रहे हैं जहां पर हम यूएस के डीप स्टेट को एक्सपोज करेंगे समय दर समय और उसका एक अलग से प्लेलिस्ट भी बना रहे हैं, तो उसमें भी आप जाकर इन एक्सपोजेस को आप देख सकते हैं। ये सबसे पहला वीडियो है उस पर्टिकुलर सीरीज का। इसमें समझते हैं कि क्या है US Deep State. तो US Deep State basically US का एक शैडो गवर्नमेंट है, या फिर अगर और एक्यूरेटली कहना चाहें तो एक ऐसी गवर्नमेंट है यूएस की जो जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है, जिसमें हाल में जो बाइडन है, उसके भी कई लेयर्स ऊपर है। वो लोग इलेक्टेड नहीं बल्कि सिलेक्टेड होते हैं ज्यादातर और वे पब्लिक में नहीं आते। उसमें कई सारे इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं, कई सारे एक्स आर्मी ऑफिसर्स हैं, एक्स मिलिट्री ऑफिसर्स हैं और कई सारे इकोनॉमिस्ट जैसे कि जॉर्ज सोरोस और अन्य लोग भी शामिल हैं। तो उन जैसे लोगों मिलकर ये तय करते हैं कि यूएस की लोकल पॉलिटिक्स में और ग्लोबल पॉलिटिक्स में क्या पॉलिसीज होनी चाहिए और उसी हिसाब से वो एक्ट करते हैं। इसमें ज्यादातर लेफ्टिस्ट और उन लोगों का होल्ड है, उन लोगों का कंट्रोल है, तो उसकी वजह से ये जो उन लोगों का अप्रोच रहता है वो ज्यादातर एक sino wahabi leftist जो इन्फ्लुएंस वाला अप्रोच हो उस तरह का हर बार देखा जाता है। और जैसे कि हमने आपको बताया कि ये ऐसा अलायंस है जिसमें वो ज्यादातर मंकी बैलेंसिंग करने की कोशिश करते हैं, जिसमें वो किसी भी सही साइड को या किसी भी एक साइड को चूज करके सपोर्ट नहीं करते हैं, जिसमें वो टाइम टू टाइम अलग अलग साइड्स के लिए जहां पर केओस चल रहा है, जहां पर वॉर चल रही है, जहां पर कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, वहां पर दोनों साइड्स के लिए अलग अलग लोग आगे आकर स्टेटमेंट्स देते हैं। जैसे कि हमने कई सारे इंस्टेंसेस पे देखा है, जैसे कि हाल में हमने Israel Hamas war के चलते भी हम ये देख रहे हैं, जहां पर यूएस गवर्नमेंट, इलेक्टेड गवर्नमेंट और यूएस डिफेंस सेक्रेटरी आकर आउटराइटली israel को सपोर्ट कर रहे हैं। वहीं पर दूसरी साइड इस तरह के लोग जो ex marine corps intelligence officers हैं वो hamas को सपोर्ट करते हैं और वो ये चाहते हैं कि भाई israel खत्म हो जाए। क्या वो सही में ये चाहता है कि israel खत्म हो जाए, या फिर क्या Lloyd Austin, Joe Biden, Antony Blinken सही में चाहते हैं कि hamas खत्म हो जाए? दोनों का आंसर है ना, क्योंकि यूएस की जो एक फॉरेन पॉलिसी रही है सालों से, फ्रॉम डेकेड्स, कई सारे दशकों से, वो मेनली यही रही है कि कहीं पर भी सभी जगहों पर सभी रीजन्स में केओस क्रिएट किया जाए और उस केओस को क्रिएट करने के बाद उसको लाइव रखा जाए। उसी तरह की चीज उन्होंने यूक्रेन में भी करी। हाल ही में उसका एग्जाम्पल है हमारे पास कि शुरुआत में जब यूक्रेन ने नेटो ज्वाइन करने की बात कही तब रशिया उसके अगेंस्ट में खड़ा हुआ। उसके बाद जेलेंस्की को बैकएंड से सपोर्ट दिया गया और युद्ध शुरू हो गया। इसके पश्चात जेलेंस्की को यूरोपियन यूनियन से और यूएस से सपोर्ट मिलता रहा मिलिटरीली, फाइनेंशियली काफी लंबे समय तक। लेकिन हाल में यूएस में से वो जो फाइनेंशियल एड है और जो वेपन्स और इक्विपमेंट्स उसको देने की बात है वो धीरे धीरे कम हो रहे हैं, जबकि उसी से ज्यादा वेपन्स, कई सारे वेपन्स israel में डाइवर्ट किए जा रहे हैं, उन लोगों को युद्ध लड़ने के लिए सपोर्ट में दिए जा रहे हैं। तो उसी प्रकार की परिस्थिति हो सकता है कि आने वाले समय में जो हाल में यूक्रेन की है उसी तरह की israel में भी खड़ी हो।
तो अल्टीमेटली जेलेंस्की आज पाकिस्तान के पीएम्स की तरह एक बैगर की पोजीशन में आ गया है, जो अलग अलग देशों में जाकर वहां से पैसे मांगता है, फाइनेंशियल एड मांगता है और वेपन्स का एड मांगता है, क्योंकि यूक्रेन में वहां पर डिफेंस का अपना प्रोडक्शन नहीं है और वहां की इकोनॉमी भी ऑलमोस्ट डिस्ट्रॉय होने की कगार पर है। उसी तरह की हालत पाकिस्तान में भी है, जहां पर अपना बेस बनाकर उन लोगों ने अफगानिस्तान में हमले किए और इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पे भी जो कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं उसमें भी कहीं ना कहीं बैक एंड में डीप स्टेट का हाथ है, जो बैक एंड से पाकिस्तान को किसी ना किसी नाम पर थोड़ा थोड़ा फाइनेंस देते रहता है, जिससे पाकिस्तान अल्टीमेटली ये जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं और पाक आईएसआई और आर्मी है, उन लोगों को कॉन्स्टेंटली एक्टिव रखता है और bharat में हमले करवाते रहता है, जिससे bharat का इकोनॉमिक जो ग्रोथ है वो जिस तरह से होना चाहिए वो रुक सके। तो इसी तरह से यूएस सभी जगहों पर ड्यूअल पॉलिसी अप्लाई करता है, जहां पर शुरुआत में वो एक साइड की बात करता है और उसके पश्चात वो दूसरी साइड को भी सपोर्ट करना शुरू करता है अपने दूसरे जो मेंबर्स हैं या जो दूसरे पपेट्स हैं उन लोगों के थ्रू, और बाद में उस केओस को कॉन्स्टेंटली एक्टिव रखता है। तो उसी के चलते हाल में जो ये स्टेटमेंट आया है scott ritter का, जो यूएसए का ex marine corps intelligence officer था, वो hamas को अनइक्विवोकली सपोर्ट करने की बात कर रहा है और israel को मैप से इरेज करने की बात कर रहा है, जो यूएस के और यूएस की जो गवर्नमेंट पॉलिसी है उसके एग्जैक्टली अपोज में है, जबकि hamas एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। तो काफी ही क्लियर है ये बात कि ये जो डीप स्टेट है वो दोनों साइड पर गेम खेलता है और ये एक अलग शैडो गवर्नमेंट है which is above the elected government of United States of America, जो यूनाइटेड स्टेट्स की इंटरनल और एक्सटर्नल पॉलिसीज और ऑपरेशंस को कंट्रोल करता है और जहां पर केओस क्रिएट हो सकता है वहां पर इमीडिएटली केओस क्रिएट करके उन मुद्दों को कॉन्स्टेंटली बर्निंग रखता है, जिससे यूएस दोनों साइड से अपना फायदा निकाल सके, जिसमें यूजुअली वेपन सप्लाई करना हो या फिर फाइनेंशियल एड देना हो या उस तरह की बातें हो, ये सब शामिल है। इससे अल्टीमेटली होता यह है कि वो अपने आप को सुपर पावर के तौर पर पूरी दुनिया में अलग-अलग जगहों पर कॉन्फ्लिक्ट्स में दोनों साइड से सुपीरियर क्लेम कर सकता है, दोनों साइड का सपोर्ट लेकर अपने आप को सुपर पावर एसर्ट कर सकता है। ये जो डीप स्टेट की साइकोलॉजी है उसके ऊपर जो एक इनफेमस लीडर था जिसने कई सारी जगहों पर पूरी दुनिया में रजीम चेंज ऑपरेशंस करवाए हैं और जिसके हाथ में कई सारे लोगों के खून लगे हुए थे, वैसे लेट हेनरी किसिंगर का एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट है जिसमें ये, उसने ये कहा है कि being an enemy of America is dangerous while being a friend is fatal. इसको हमने आगे भी कई वीडियोस में रिपीट किया है, जहां पर इसका सीधा अर्थ ये होता है कि यूएसए से दुश्मनी करना बहुत ही नुकसानकारक हो सकता है, जबकि यूएसए की दोस्ती घातक हो सकती है, जो आपकी जान ले सकती है, जिसका सीधा अर्थ है कि वो आपकी इकोनॉमी को और आपके कल्चर को, आपके जो भी सिस्टम्स हैं, जो भी स्ट्रक्चर है आपकी कंट्री का, उसको पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर सकता है या डिस्ट्रॉय कर देगा। इसी के चलते ये स्टेटमेंट दिया गया है, तो ये जरा भी शॉकिंग नहीं होना चाहिए। और ऐसे ऐसे स्टेटमेंट्स जब भी आगे आएंगे हम आपके साथ शेयर करते जाएंगे। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको वो छोटी सी क्लिप सुननी है जिसमें scott ritter ने वो बयान दिया था, वो एक मिनट की क्लिप है, तो उसको हम इस वीडियो के अंत में लगा रहे हैं, तो वो भी जरूर देखें और आपके जो भी मत हैं वो नीचे कमेंट में जरूर लिखें। ये पूरी सीरीज बनेगी US Deep State को एक्सपोज करने के लिए और उसका एक अलग से हम लोग प्लेलिस्ट बनाएंगे, तो उसको फॉलो करते रहिएगा ताकि आपको US Deep State के ऊपर जो भी एक्सपोजेस हैं वो आपको समय दर समय मिलते रहे। और उसी तरह से चाइना के ऊपर भी हम समय दर समय ऑन रेगुलर बेसिस कई सारे वीडियोस लंबे समय से बनाते आए हैं और उसका भी एक अलग प्लेलिस्ट बना रहे हैं, तो उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें चाइना की इंटरनल और एक्सटर्नल जो पॉलिसीज और जो एक्टिविटीज हैं और जो ऑपरेशंस हैं उसके ऊपर हम बात करते रहते हैं और वीडियो शेयर करते हैं, जिसमें वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी हो या फिर चाइना में इंटरनल जो सिनेरियोज डेवलप होते हों उसके बारे में भी अलग-अलग वीडियोस में हमने बात की है। और आज शाम को भी उसी तरह का एक वीडियो हम लाने वाले हैं जिसमें एक ऐसा एनर्जी सोर्स है जो ऑयल और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को रिप्लेस कर सकता है और उसकी वजह से चाइना का जो जियोपॉलिटिकल स्टैंड और अप्रोच है वो किस तरह से चेंज हो रहा है उसकी आज शाम के एक वीडियो में बात करेंगे, तो वो भी जरूर देखिएगा। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे। देखिए वो video.
Scott, do you condemn Hamas?
Here. Jeff, I not only do not condemn Hamas, I applaud Hamas. I endorse Hamas. I am 100% behind Hamas. I believe Hamas's mission of destroying Israel is a justifiable mission. Israel no longer deserves the right to exist. And I encourage Hamas to continue putting pressure on this evil entity called the Zionist Israeli state. Israel is saying that we are more important than international law. We, Israel, are more important than anything. We get to kill anybody we want to in order to stay alive.
Um, it doesn't work that way, guys. Uh, you, you have to conform to community <laughs> standards if you want to be part of the community. And if you don't want to be part of the community, I think you'll be shown the door. And I, I think we're basically we're we're looking at the end of Israel.
मिलते हैं अगली खबर में, तब तक के लिए Jay Hind, Har Har Mahadev.